नमस्कार, लखनऊ वेदर report में आप सभी लखनऊ उत्तर प्रदेश के दर्शकों का स्वागत है। यदि आप सिर्फ मौसम की जानकारी में रुचि रखते हैं तो हमारे लखनऊ वेदर report चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अगले मौसम की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि अगले वीडियो की जानकारी आपको तुरंत मिल सके। और हाँ, कमेंट बॉक्स में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि हम आपके जिले से जुड़ी मौसम की जानकारी दे सकें। तो आइए जानते हैं लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल।
तो आइए देखते हैं उनतीस और तीस अप्रैल को भारतीय मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम का हाल और क्या है मौसम पूर्वानुमान। उत्तर प्रदेश में गर्मी तोड़ रही है रिकॉर्ड। मौसम विभाग ने जताई दो दिनों के बाद थोड़ी राहत की उम्मीद। दिन के अधिकतम तापमान के हिसाब से झांसी देश का दूसरा सबसे गर्म स्थान रहा। मौसम विभाग के अनुमान के मुताबिक अगले कुछ दिनों तक तपिश और लू यूं ही जारी रहेगी। दिन का अधिकतम तापमान ज़्यादातर शहरों में चौवालीस डिग्री या इसके आसपास ही रहेगा। हालांकि दो दिनों के बाद राज्य में कई जगहों पर हल्की बूंदाबांदी के साथ राहत मिलने की संभावना है। लखनऊ सहित उत्तर प्रदेश के लगभग सभी जिलों में तपिश और लू का असली सितम शुरू हो चुका है। हालात ये हैं कि यूपी के शहरों में राजस्थान से भी ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। ऐसा ही हाल बुधवार को रहा, जहां रिकॉर्ड किए गए दिन के अधिकतम तापमान के हिसाब से झांसी देश का दूसरा सबसे गर्म स्थान रहा। झांसी में दिन का अधिकतम तापमान पैंतालीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। झांसी में पड़ी गर्मी ने राजस्थान के शहरों को भी पीछे छोड़ दिया है। यूपी के ज़्यादातर शहरों का लगभग यही हाल रहा है। राजधानी लखनऊ में बुधवार को दिन का अधिकतम तापमान तैंतालीस डिग्री, कानपुर का चौवालीस दशमलव नौ डिग्री, वाराणसी का चौवालीस दशमलव चार डिग्री, प्रयागराज का पैंतालीस डिग्री, सुल्तानपुर का चौवालीस डिग्री और उरई का चौवालीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। इस तरह झांसी यूपी का सबसे गर्म स्थान रहा। मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों तक पूरे प्रदेश में भीषण गर्मी और लू की चेतावनी जारी की है। अनुमान के मुताबिक अगले कुछ दिनों तक तपिश यूं ही जारी रहेगी। दिन का अधिकतम तापमान ज़्यादातर शहरों में चौवालीस डिग्री से ऊपर या इसके आसपास ही रहेगा। जिन जिलों में भीषण गर्मी और लू चलेंगी वो जिले हैं बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, संत रविदास नगर, अलीगढ़, मथुरा, हाथरस, आगरा, फिरोजाबाद, इटावा, औरैया, जालौन और झांसी। हालांकि दो दिन के बाद पश्चिमी यूपी में कहीं कहीं हल्की राहत मिलने की संभावना है। उनतीस अप्रैल को पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कहीं कहीं तेज आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी हो सकती है। जिन जिलों में तेज आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है वो जिले हैं गौतम बुद्ध नगर, नोएडा, गाजियाबाद, बुलंदशहर, मथुरा, अलीगढ़, हाथरस, बदायूं, बरेली, पीलीभीत और शाहजहांपुर। इसी तरह एक मई को पूर्वी उत्तर प्रदेश में कहीं कहीं तेज आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी हो सकती है।
पूर्वी उत्तर प्रदेश में जिन जिलों में तेज आंधी के साथ हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है वो जिले हैं सिद्धार्थनगर, महाराजगंज, बस्ती, संत कबीर नगर, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंडा। हालांकि इस बूंदाबांदी से लंबी राहत तो नहीं, लेकिन कुछ राहत लोगों को जरूर मिल सकेगी।
तो ये था लखनऊ व उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल व जानकारी। वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय किसान।